हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है आप सभी का हमारे channel double M double S network में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बंगाल और कर्नाटक के बीच जो रणजी ट्रॉफी का मैच होने वाला है, तो इस मैच की Dream 11 team आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना और चैनल को हमारे सब्सक्राइब करना। तो दोस्तों आपको बता दें कि जितनी भी फैंटेसी ऐप हैं, सभी ऐप में सबसे number one app Dream 11 app है। तो आप केवल और केवल Dream 11 ऐप को ही खेलें, क्योंकि उसमें सेफ्टी सबसे ज़्यादा है। और अगर आप सेफ्टी को दरकिनार करते हुए केवल जीतना चाहते हैं तो आप Myfab11 app download कर सकते हैं, जिसका लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। साथ में रेफरल कोड भी है, आप रेफरल कोड डालें जिससे आपको पचास रुपये का बोनस मिलेगा। और सबसे अच्छी बात तो ये है कि यहाँ पर बोनस से ही आप मैच खेल सकते हैं। बाकी ऐप में बोनस पूरा नहीं लगा सकते, लेकिन यहाँ केवल बोनस से मैच खेल सकते हैं, तो बहुत ही अच्छी बात है ये। और अब चलते हैं सीधे वीडियो पर। और बता दें कि कोई भी टीम में चेंजिंग होने पर उसकी अपडेट या फाइनल टीम आपको हमारे telegram channel पर मिलती है, तो आप हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ देख लेते हैं विकेट कीपर टीम में टीम चुनते हैं और विकेट कीपर की बात करते हैं, जहां आपको मिल जाते हैं लोकेश राहुल, गोस्वामी और यहां पर और बात करें तो नीचे मेरे हिसाब से एक शरत है, शरत भी काफ़ी बेस्ट ऑप्शन है। और नीचे हैं फिर एस शरत और सिद्धार्थ, ये ऑप्शन है यहाँ पर, जिनमें सबसे बेस्ट ऑप्शन लोकेश राहुल रहने वाले हैं। लोकेश राहुल को आप यहाँ पर स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में लेकर चलें, दोनों के लिए ही बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है। आपने देखा ही होगा इंडिया की टीम में भी कितना बढ़िया प्रदर्शन किया था इन्होंने। फिर इसके आगे गोस्वामी भी ठीक ठाक ऑप्शन है, ग्रैंड लीग में तो ज़रूर ही लें, चाहे तो स्मॉल लीग में भी ले सकते हैं। दास और साहा को यहाँ विकल्प नहीं मिला, छोड़ दीजिए। इसके आगे उल्लाल को भी छोड़ दीजिए और बी शरत को ग्रैंड लीग में ले सकते हैं। पन को छोड़ दीजिए, सिसोदिया को छोड़िए। इसके आगे यहाँ पर एस शरत, अब देखिए यहाँ पर शरत भी दो हैं, एस शरत हैं। एस शरत को यहाँ पर बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं आप ग्रैंड लीग में, या फिर सिद्धार्थ को ग्रैंड लीग स्मॉल लीग दोनों में ले सकते हैं। बात बात करते हैं बैटिंग ऑर्डर की। यहाँ पर सबसे ऊपर मिल जाते हैं आपको ईश्वरन। ईश्वरन को आप ग्रैंड लीग में ज़रूर लें, ग्रैंड लीग के लिए बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है। मयंक अग्रवाल यहाँ पर उपस्थित नहीं है, मनीष पांडे को ग्रैंड लीग में ज़रूर लें और मनोज तिवारी को भी ग्रैंड लीग में ही ज़रूर लें। बाकी बात करें इससे आगे मजूमदार बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन कर रहे हैं, इन्हें आप स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में लेकर चलें। और अभी तक के सबसे best player Padikkal small league grand league दोनों में लें इन्हें आप, दोनों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट ऑप्शन रहने वाले हैं। इसके आगे करुण नायर हैं, इन्हें भी आप स्मॉल ग्रैंड लीग दोनों में लेकर चलें। और इसके आगे मिल जाते हैं आपको समारथ, समारथ को भी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में ही लेकर चलें।
इसके आगे यहाँ पर चटर्जी को मौका नहीं मिला, छोड़िए। निशल को भी आप छोड़ ही दीजिए मेरे हिसाब से तो। और इसके आगे रेड्डी को भी छोड़िए। कदम को ग्रांड लीग के किसी एक टीम में ले सकते हैं, रमन को ग्रांड लीग में ले सकते हैं, रॉय चौधरी को छोड़ दीजिए। इसके आगे के घोष को ग्रांड लीग की किसी एक टीम में ले सकते हैं और जुनैद सैफ़ी को छोड़ दीजिए। तो देखिए यहाँ तक बैट्समैन की बात हुई। ऑलराउंडर पर चलते हैं अब सीधे। ऑलराउंडर सबसे बेस्ट ऑप्शन यहाँ पर करियप्पा गौतम मिल जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा बेस्ट ऑप्शन है। स्मॉल लीग ग्रांड लीग दोनों में लेकर चलें, दोनों के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन रहने वाले हैं। और फिर इसके आगे मिल जाते हैं आपको श्रेयस गोपाल, इन्हें भी आप ग्रांड लीग में तो ज़रूर ही लें। नांडी को ग्रांड लीग में ले सकते हैं। और फिर इसके आगे एस अहमद हैं, एस अहमद को आप यहाँ पर स्मॉल लीग ग्रांड लीग दोनों में लें, दोनों के लिए बहुत ही बेस्ट ऑप्शन रहने वाले हैं। इसके आगे देश पांडे को ग्रांड लीग की किसी एक टीम में ले सकते हैं। जोशी को छोड़ दीजिए, दुबे को भी छोड़िए। और इसके आगे यहाँ पर केलाल और स्वारब को भी छोड़ दीजिए। बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन की। अशोक डिंडा को तो छोड़िए यहाँ पर, और प्रसाद कृष्णा काफ़ी बेहतर बॉलर हैं, स्मॉल लीग ग्रांड लीग दोनों में ले सकते हैं। और मिथुन को तो ज़रूर लेकर ही चलिए, स्मॉल लीग में भी और ग्रांड लीग दोनों में ही लेकर चलिए, दोनों के लिए ही बहुत ही ज़्यादा बेस्ट ऑप्शन रहने वाले हैं। इसके आगे एस घोष हैं, एस घोष को यहाँ पर आप छोड़ दीजिए फ़िलहाल, या किसी किसी एक ग्रांड लीग में ले सकते हैं, वैसे छोड़िए, पीछे मौका नहीं मिला था। पोरेल को ग्रांड लीग स्मॉल लीग दोनों में लें, दोनों के लिए बेस्ट ऑप्शन है। चटर्जी को फ़िलहाल छोड़ दीजिए, दीप को भी छोड़िए। और इसके आगे यहाँ पर एम कुमार मिल जाते हैं, ग्रांड लीग में ज़रूर लें इन्हें। और जैन को ग्रांड लीग में ले सकते हैं, कौशिक को ग्रांड लीग में ज़रूर लें। इसके आगे सुचित मिल जाते हैं, ग्रांड लीग के लिए बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है। और मोरे को भी आप यहाँ स्मॉल लीग ग्रांड लीग दोनों में ले सकते हैं। इसके आगे बात करें तो कोई ख़ास ऑप्शन मेरे हिसाब से नहीं है। एक और मिल जाते हैं एन दास, दास को ग्रांड लीग में ज़रूर लें और बाकी सभी को छोड़ दीजिए। तो देखिए यहाँ तक सभी प्लेयर की न्यूज़ आपको मिली। अब हम आपको अपनी टीम चुनकर बताते हैं हम क्या टीम चुनने वाले हैं। तो देखिए विकेट कीपर राहुल को चुनते हैं। बैटिंग ऑर्डर में यहाँ पर बैटिंग ऑर्डर में यहाँ सबसे पहले चुनते हैं हम मजूमदार, पेडिकल और करुण नायर और समारथ, ये चार बैट्समैन चुनते हैं यहाँ से। ऑलराउंडर सेक्शन में करियप्पा गौतम और यहाँ पर श्रेयस गोपाल और तीसरे यहाँ से एस अहमद, ये तीन ऑलराउंडर चुनते हैं। बॉलिंग सेक्शन में आते हैं यहाँ पर मिथुन को लेते हैं और <coughs> मिथुन को लेते हैं। और यहाँ से देखिए इससे अलग अब देखिए थोड़ी सी दिक्कत है यहाँ पर, बंगाल का हमने कोई प्लेयर नहीं लिया है, तो बंगाल का केवल एक एस अहमद को लिया है, तो बाकी को भी बंगाल की साइड से लेने होंगे। एक मिनट दोस्तों, देखिए यहाँ पर बंगाल के आप विकेट कीपर को ले सकते हैं। यहाँ पर बंगाल के विकेट कीपर आपको मिल जाएंगे, जैसे कि गोस्वामी है या फिर यहाँ पर केवल गोस्वामी ही है, या फिर आप बैट्समैन ईश्वरन को ले सकते हैं बंगाल के, या मनोज तिवारी को। आप मनोज तिवारी को ले लें। तो देखिए यहाँ पर आप मनोज तिवारी को ले लें दोस्तों, जिसके लिए आपको बैटिंग ऑर्डर से किसे निकालना होगा। यहाँ पर मजूमदार को निकाल सकते हैं, मनोज तिवारी को लें। और बॉलिंग सेक्शन में अब यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन में ले सकते हैं। यहाँ पर कर्नाटक के साथ प्लेयर ले चुके हैं, तो बॉलर अब दोनों ही लेने पड़ेंगे आपको बंगाल के। और बंगाल के बॉलर में यहाँ पर एक तो दास मिल जाते हैं और फिर एक अशोक डिंडा को ले लेते हैं। बाकी फाइनल टीम आपको हम telegram channel पर देंगे। कैप्टन वाइस कैप्टन देख लेते हैं। यहाँ पर कैप्टन यहाँ पर करियप्पा गौतम को ले लेते हैं और वॉइस कैप्टन के लिए यहाँ पर आपको बता दें कि वॉइस कैप्टन यहाँ पर पेडिकल को लेते हैं। तो देखिए ये टीम हमने चुनी। बाकी आप चाहें तो captain vice captain grand league में लोकेश राहुल बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है, और समारथ हैं, करुण नायर हैं, मनोज तिवारी भी हैं, और यहाँ पर ऑलराउंडर एस अहमद और गोपाल भी हैं। इनमें से भी किसी को कैप्टन वाइस कैप्टन चुन सकते हैं। टीम प्रीव्यू देख लीजिए। Wicket keeper Rahul, batsman Tiwari, Padikkal, Samarth, Karun Nair, Padikkal vice captain है। ऑलराउंडर में एस अहमद, गौतम, गोपाल, गौतम कैप्टन है। बॉलर अशोक डिंडा और दास और मिथुन। यहाँ पर ये टीम हमने चुनी है। आप चाहें तो सेम इस टीम के साथ ज्वाइन कर सकते हैं या फिर अपने हिसाब से थोड़ी बहुत चेंजिंग कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना और चैनल को हमारे सब्सक्राइब करना और साथ में बेल का आइकन दबाएं, जिससे कि आपको सभी नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहें।